नमस्कार, मैं हूं अवधेश और आप देख रहे हैं बवंडर इंडिया टीवी। इस समय है उत्तन में, जहां पे आप देख सकते हैं संत मदर टेरेसा हॉल के पास में यहां पे एक सौ पैंतालीस के विधायक गीता जैन आई है। यहां पे कोली समाज, जो मच्छी मार समाज है, जो मच्छी पकड़ने समुद्र में जाते हैं, आज उनके साथ में एक मार्गदर्शक शिविर का आयोजन किया है। मैं आपको बता दूं कि उत्तन में से जो मच्छी पकड़ते हैं वो पूरे विश्व में एक्सपोर्ट किया जाता है, तो कहीं ना कहीं उत्तन का भी नाम पूरे विश्व में है। इसी प्रकार यहाँ पे जो राज्य सरकार की जो योजना होती है, जो केंद्र द्वारा जो योजना लाई जाती है, कई सारी ऐसी योजना है जो इनको पता ही नहीं है, तो उन सब चीज़ों का यहाँ पे आमदार गीता जैन यहाँ पे उनको जानकारी दे रही हैं। और इस तरह से हमारे पास दो ये पैम्पलेट आप देख सकते हैं कि सर, किसान क्रेडिट कार्ड माहिती पत्रक है, इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। यहाँ पे ई श्रम कार्ड है और जो दुर्घटनाग्रस्त हो जाते हैं, जो बोट जब पकड़ने जाते हैं, उसका भी बीमा इन लोग को मिलता है। ऐसी कई सारी जानकारियाँ हैं जो आज गीता जैन इन सभी को बताने वाली हैं। तो चलिए देखते हैं विधायक गीता जैन ने क्या कहा।
हमारी सरकार ने, शिंदे फडणवीस सरकार ने और अजीत दादा की सरकार ने आ, एक बहुत अच्छी उन लोगों के ये योजना निकाली है कि बीमा है पाँच लाख का। मच्छीमार कहे तो बहुत अकस्मात होते हैं, आपको भी पता है, तो उनके लिए बिना कुछ एक रुपए भी दिए उनको पाँच लाख का बीमा है। उनको कोई अपघात होता है यानी कोई इंजरी होती है तो उनको पच्चीस हज़ार की हॉस्पिटल की मदद है। ये सभी योजनाएं, श्रमजीवी कार्ड की योजनाएं, एक सोलार पे बोट्स आए हैं, वो योजनाएं उनके फ़ायदे के लिए सिखा बताने के लिए आज हमने ये रखा है, ताकि हर प्रत्येक कोली अपने अपना फ़ायदा सरकार की तरफ से जो मिल रहा है वो ले सके और अपने परिवार को सिक्योर कर सके। उससे आगे जब मैं देखती हूँ ये लोग डेढ़ दो किलोमीटर तक बर्फ़ यहाँ कंधे पे उठा के लेके जाते हैं और बर्फ़ की बहुत शॉर्टेज है यहाँ, क्योंकि इनके लिए बर्फ़ ऐसा होता है कि वो अमृत समान है। जब तक बर्फ़ एक सफिशिएंट क्वांटिटी में नहीं मिलता तब तक उनके लिए ये प्रॉब्लम हो जाता है कि उनका व्यापार बढ़ता नहीं है। तो एक आइस फैक्ट्री का प्रपोजल मैंने मत्स्य विभाग में विशेष निधि में डाला है और एक कन्वेयर बेल्ट, ताकि उनको जो बहुत मुश्किल होती है बर्फ़ और डीजल उठा के लेके जाने की, वो उनकी मुश्किल कम कर सके, उनका जीवन थोड़ा सा आसान बना सके, इसलिए वो कन्वेयर बेल्ट का भी प्रपोजल मैंने डाला है। यहाँ तीन चार जगह डालना है, लेकिन पहले हम एक से शुरू करेंगे। जेट्टी बन रही है और बहुत जल्दी यहाँ चक्रवादळ निवारा, उत्तन कहा तो उत्तन के सब छोटे छोटे घर, थोड़ा भी चक्रवादळ होता है तो आपने देखा होगा अभी थोड़े दिन पहले एक घर गिर गया था। तो ऐसे अगर कोई भगवान न करे हादसा हो जाता है तो उनको रहने के लिए एक इमारत बांधनी है जो यहाँ पास हो गई है, दस करोड़ उसके लिए सरकार से मैं लेके आई हूँ, वो बिल्डिंग बन रही है। तो इस तरह से उनके लिए जो बहुत सारी स्कीम यहाँ आई है उसकी उनको जानकारी देने के लिए और उनको उसका फ़ायदा मिले उस दिशा में काम करने के लिए आज मैंने ये मीटिंग बुलाई है। और सभी जमात, सभी पांच जो संस्था है उनको ये कहा गया था, तो सभी लोग यहाँ है तो उनको ये बताया जाएगा। जी हाँ, हमारे दिनेश पाटिल जो जो यहाँ के अधिकारी है वो मत्स्य विभाग के, वो यहाँ आए हैं पाटिल जी। और आप देख रहे हैं सभी पांच हमारी संस्थाएं हैं वो यहाँ हैं, इसलिए उनको भी हमने बुलाया है ताकि सभी जगह हमारे ये फायदे पहुँच सके।
आपने देखा कि विधायक गीता जैन ने किस तरह मच्छीमार समुदाय, जो कोली समुदाय हैं, इनके लिए ये काफ़ी सोच रही हैं कि इन्हें किसी प्रकार का कोई अव्यवस्था ना हो। अगर ये मच्छी रखते हैं जो काफ़ी दिन चले तो इनको बर्फ़ रखना पड़ता है, तो इन्हें काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, बर्फ़ लाना पड़ता है, काटना पड़ता है, उसको रखना पड़ता है। इसलिए ये चीज़ें देखते हुए इन सभी कोली समाज लोगों को, जो मच्छीमार जो समाज के लोग हैं, इनके लिए यहाँ पे एक कोल्ड स्टोर्स की एक ये सरकार से ये पत्र देने वाली है कि यहाँ पे बनाया जाए, जिससे कि जो मच्छीमार समाज के लोग हैं इन्हें कई सारी सुविधा यहाँ पे मिल सके। और भी जो यहाँ पे असुविधा है उस असुविधा को दूर करने के लिए ये प्रयत्नशील हैं और ये आगे भी करेंगे। इस तरह से इन्होंने बात कही। अब तो ये आने वाला समय बताएगा कि यहाँ पे कोल्ड स्टोरेज कब बनेगा और जो मच्छी मार जो दिक्कतों का इन्हें कई सारे सामना करना पड़ता है उन समस्याओं का समाधान कब तक होगा। बवंडर इंडिया के लिए और देश की रिपोर्ट।